अस्सलाम वालेकुम, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल shagufta kitchen में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ एक बहुत ही सिंपल और फास्ट बनने वाली white forest pastry cake की रेसिपी। इसे आप बिना बेक किए बनाकर तैयार कर सकते हैं और इसको बनाने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। इसको बनाने में ना कोई अंडा, ना मैदा, ना सोडा, ना बेकिंग पाउडर, ना कोई कुकर, ना कढ़ाई और ना ही ओवन की ज़रूरत, आपको कुछ भी नहीं चाहिए। तो आज हम बनाएंगे Double Roti से white forest pastry cake. Double roti से बनने वाली ये white forest pastry cake सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो चलिए मार्केट जैसी सॉफ्ट और spongy white forest pastry cake की रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
तो यहाँ white forest pastry cake बनाने के लिए हमने ये Double Roti ली है। सबसे पहले हम इस Double Roti को कवर से बाहर निकालेंगे।
आपको ये Double Roti मार्केट में बहुत ही इजीली किसी भी बेकरी पर मिल जाएगी। तो आपको देखने से पता चल रहा होगा ये Double Roti कितनी ज़्यादा सॉफ्ट और स्पॉन्जी है। सबसे पहले Double Roti की ऊपर की लेयर को कट करेंगे। तो आपको मेरे काटने से ही पता चल रहा होगा ये Double Roti कितनी ज़्यादा सॉफ्ट और स्पॉन्जी है। तो ये आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा सॉफ्ट है। तो अब इस Double Roti को हम लेयर में कट करेंगे। सबसे पहले हम इसकी फर्स्ट लेयर कट करते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि Double Roti से लेयर को कट करने में कोई भी परेशानी नहीं हुई है और ये बहुत ही ज़्यादा इजीली कट गई है। आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा क्लीन कटी है। अब इसी तरह से हम इसकी दूसरी लेयर भी कट कर लेंगे। तो यहाँ इसकी दूसरी लेयर को भी हमने कट कर लिया और ये भी बहुत ही ज़्यादा क्लीन कटी है। इसी तरह से हमने इसकी तीनों लेयर कट कर ली है। ये देखिए, अब इनको हम उठाकर एक साइड में रख देंगे। और अब चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की ओर। ये आधा कटोरी पानी लिया है और इसमें अब दो चम्मच शुगर पाउडर ऐड करेंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। तो इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लिया और इसको भी रखेंगे एक साइड में। और ये लिए हमने व्हिपिंग क्रीम, इसको हमने पहले से अच्छे से व्हिप करके रख दिया था। ये देखिए कितने अच्छे से व्हिप हो रखी है। इसको भी हम उठा के रखेंगे एक साइड में। अब हम एक गिलास लेंगे और इस गिलास में एक पाइपिंग बैग लगाएंगे और इसमें व्हिपिंग क्रीम भरेंगे और कोन में क्रीम को भर देंगे अच्छी तरह से। ये देखिए हमने क्रीम को कोन में अच्छी तरह से भर दिया है। अब इसको हम एक इलास्टिक से सिक्योर कर देंगे। तो देखिए कोन हमारी हो गई है तैयार। तो Pastry केक बनाने के लिए यहाँ हमने ली है एक ट्रे और इसके ऊपर रखेंगे Double Roti की फर्स्ट लेयर और ऊपर से अप्लाई करेंगे sugar syrup. Sugar syrup apply करने से केक बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनता है।
कोन में हमने जो केक क्रीम भरी थी इसके ऊपर से रैंडमली लगा देंगे। आप चाहे तो इसको स्पून वगैरह से भी लगा सकते हैं, अगर कोन में भर के लगाएंगे तो थोड़ा जल्दी हो जाएगा। और यहाँ मैंने इसको फैलाने के लिए एक स्पैचुला लिया है और इसको अच्छी तरह से फैला देंगे। इसी तरह से Pastry केक की हमने टू लेयर तैयार कर ली है और इसी तरह से हम इसकी थर्ड लेयर भी तैयार कर लेंगे। ऊपर से शुगर सिरप अप्लाई करेंगे और फिर केक क्रीम लगाएंगे और क्रीम को अच्छी तरह से फैला देंगे और केक को क्रीम से अच्छी तरह से कर देंगे कवर। इसी तरह से हम केक को चारों ओर से कवर कर देंगे। Pastry केक पर क्रीम को अच्छी तरह से लगाएंगे और उसको अच्छी तरह से कवर कर देंगे। तो यहाँ देखिए Pastry केक को हमने केक क्रीम से अच्छी तरह से कवर कर दिया है। और ये हमने वाइट चॉकलेट लिया जिसको कद्दूकस में ग्रेट कर लिया था और इस ग्रेट की हुई चॉकलेट से इस पूरे केक को कवर कर देंगे। और देखिए केक को मैंने चॉकलेट से सब तरफ से कवर कर दिया है। देखने में कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है, खाने में तो इससे भी ज़्यादा यम्मी लगेगा। और अब Pastry केक को ऊपर से थोड़ा सा सजा देंगे। इसको सजाने के लिए मैंने एक स्टार नोजल लिया है। अगर आपके पास नोजल ना भी हो तो भी आप सिंपल कोन से इस पर सिविल बना सकते हैं। और बस ऊपर से रखेंगे हम इस पर कीवी। अगर आपके पास कीवी ना भी हो तो भी आप किसी और फल से इसकी सजावट कर सकते हैं। और साथ में डालेंगे हम चॉकलेट स्प्रिंकल और इसके साथ ही रखेंगे हम इस पर वाइट चोको चिप्स। तो इसके साथ ही होती है Pastry केक की सजावट कंप्लीट। तो देखिए देखने में कितनी ज़्यादा अच्छी लग रही है। अब इसको हम कट कर देते हैं। आपको कट करने से पता चल रहा होगा कि हमारा Pastry केक कितना ज़्यादा सॉफ्ट बना है। तो देखिए हमारा tasty yummy white forest cake double roti से बनकर हो गया है तैयार। ये देखने में कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है, खाने में तो इससे भी ज़्यादा यम्मी लगेगा। आप अंदर का इसका टेक्सचर देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा सॉफ्ट बना है। ये देखिए। रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। मैं आपको कट करके दिखाती हूँ कितना ज़्यादा सॉफ्ट है, आप खुद ही देख सकते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।
तो मिलते हैं ऐसे एक मज़ेदार रेसिपी के साथ। ओके, अल्लाह हाफिज़।